राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी ट्रेडर्स का हमारे इस पारिवारिक YouTube channel Green Market Official पर। दोस्तों यहाँ पे हम लोग हर सप्ताह एक ऐसा वीडियो डालते हैं जहाँ पे आप लोगों को ये सीखने के लिए मिलता है कि Trading की नई नई स्ट्रेटेजीज क्या-क्या है। आज हम लोग ऐसे स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे जिसको देखकर आपके होश उड़ने वाले हैं भाई। बस सिर्फ पैसा और पैसा नजर आएगा आपको, ये बात अपने दिमाग में डाल लो, ठीक है। लेकिन मैं इसके पहले ना मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि भाई ये चीज़ करने से पहले प्लीज़ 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 आप सभी शांति से कहीं बैठ जाइए और सारे के सारे इक्विपमेंट्स ले लीजिए जो आपको पढ़ने में काम करते हैं, मतलब कि कॉपी और पेन ले लो भाई, क्योंकि आपको ज़रूरत पड़ेगा कहीं कहीं नोट करने का, ठीक है, तभी आप इसको अच्छे से सीख पाओगे। तो बिना समय गंवाए चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज अपना टॉपिक। और वो टॉपिक क्या है भाई, वो तो पहले आप जान लो। वो टॉपिक ये है कि आप लोग ना हमेशा ट्रेड करते हो, ऑप्शन Trading करते हो, राइट है, मतलब निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर निफ्टी, यही करते हो ना। लेकिन आज हम लोग वो सीखेंगे जिसमें ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं मिनटों में, ठीक है। और ये कमाने के लिए आपको सीखना होगा स्टॉक का ऑप्शन, यानी कि हम लोग ऑप्शन स्टॉक के बारे में आज जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने वीडियो पे आते हैं और सबसे पहले हम लोग एक चार्ट खोल लेते हैं भाई। ये है आज हमारा जी इंटरटेनमेंट का चार्ट, ठीक है। अब मैंने जी इंटरटेनमेंट को, को ही क्यों लिया है ये आपको ध्यान देना है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं अपने इधर ऐप पे, यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं भाई जी इंटरटेनमेंट, ठीक है। क्यों मैंने जी इंटरटेनमेंट को यहाँ पे लिया है वो आप समझिए। तो मैंने इसलिए लिया है क्योंकि लास्ट दिन जिस दिन Trading था उस दिन मार्केट ने आठ परसेंट का रिटर्न एक दिन में दिया। ओ my गॉड, एक दिन में आठ परसेंट, यू कैन इमेजिन भाई कितना बड़ा प्रॉफिट है, है ना। तो आठ परसेंट ये दिया है तो इसमें आपको कितना फ़ायदा होता है ये पहले हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका चलते हैं हम लोग। अभी देखिए दो सौ छः पे है मार्केट, यानी कि यहाँ पे अभी मार्केट दो सौ पाँच छः पे है। और यहाँ पे देखिए, इधर आइए, <clears throat> यहाँ पे ध्यान दीजिए, सात तारीख को मार्केट खुलती है एक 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 सौ सत्तासी रुपये साठ पैसे पे। उसके बाद मार्केट ने ये जो उड़ाई है भाई, क्या ही बोलूँ, मतलब दिल खोल दिया, मज़ा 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 आ गया मेरे को ये, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे समझना है कि भाई आपको एंट्री अगर लेनी होती तो आप कहाँ लेते। अभी आप इसको छोटा कर दो, ठीक है। चलो इसको हम लोग एनालिसिस करते हैं, पहले एक दिन के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं, ठीक है। पहले एक दिन के टाइम फ्रेम पे ले आओ इसको, आ, नीचे जाते हैं, यहाँ पे टूल में जाके मैंने एक दिन का टाइम फ्रेम ले लिया, ठीक है। अभी आप देखो इधर मज़े की मज़ा देखो खाली मार्केट में, ठीक है। ये वाली हमारी बनी हुई है <clears throat> देखिए मार्केट को अगर आप यहाँ पे एनालाइज करते हो तो आपको एक ब्रेक, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनता है, ऐसा ऐसा बनता है भाई, ये ट्रेंड लाइन कुछ ऐसा बनता है और मार्केट ठीक इसके ऊपर निकली है, मतलब समझ रहे हो आप, मतलब कि गर्दा उड़ाया मार्केट ने, इतने बड़े मोमेंट दिए भाई 190 से ऊपर, ठीक है। तो ये वाली ट्रेंड लाइन आपको पकड़नी थी। अब आप दिन दिन में ट्रेड करते हो, एक दिन के लिए ट्रेड ट्रेड करते हैं हम लोग तो पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पे देखते हैं, लेकिन इससे पहले हम लोग एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं कि मार्केट क्या बोलना चाह रही थी। मतलब ना किसी भी स्टॉक को जानने के लिए आपको तीन टाइम फ्रेम पे आप लोग उसको स्टडी कर लो, एक तो पंद्रह मिनट, एक एक दिन, और फिर ट्रेड करते समय पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको ट्रेड करनी है, राइट। तो देखिए यहाँ पे आप इसको बड़ा करो, इधर आ जाओ, तो यहाँ पे देखो यार मज़ा देखो, देख लीजिए, ठीक है। हम लोग जानते हैं ना, जो लोग मेरे पहले वाले वीडियो देखेंगे मैं उनको उनको मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आप, आप एक ट्रेंड लाइन बनाते हो इस लेवल को छूते हुए, क्योंकि ये मार्केट ऊपर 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 जा रही है, तो ब्रेकआउट का बात करिएगा ना आप, तो यहाँ पे आपको देखिए इस लाइन पे आपको ब्रेकआउट मिल रही थी, ठीक यहाँ पे, ठीक यहाँ पे, ठीक है, ठीक यहाँ पे आपको बढ़िया वाला ब्रेकआउट मिल रहा था। कहाँ गया मेरा टूल भाई, यहाँ पे आपको ठीक ब्रेकआउट मिल रहा था, देख रहे हो। मतलब ये लाइन मैंने यहाँ पे टच करवाया, यहाँ टच करवाया, कम से कम तीन बार टच होनी चाहिए, ठीक है, तीन बार। तो यहाँ पे तीन बार टच करते हुए मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था, एकदम परफेक्ट ब्रेकआउट। मैं नहीं बोल रहा था भाई मार्केट में आप यहाँ पे घुस जाओ, मैं तो ये नहीं बोल रहा था, मैं आपको बोल रहा था यहाँ पे घुसो, ठीक है, ब्रेकआउट पे घुसो। तो ये तो हो गया टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से कैसे आपको घुसना है वो हो गया। इसमें अभी हम लोग वो सीखेंगे जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, जो ना एकदम कंफर्म ट्रेड देता है आपको, ठीक है। ये हो गया ऑप्शन वन जो मार्केट में आपको बुलिश ट्रेंड को इशारा कर रहा था। दूसरी बात, दूसरा और क्या है वो देखते देख लेते हैं, ठीक है। ओके दोस्तों, तो चलिए हम लोग उसको कंटिन्यू करते हैं और हम लोग समझते हैं कि हम लोगों को, हम लोगों ने जो एनालिस एनालिसिस करा है वो था स्टॉक का, ठीक है। अभी हम लोग स्टॉक पे हम लोगों ने एनालिसिस कर लिया कि मार्केट में हमारी एंट्री जो है सो लगभग लगभग दो सौ रुपये पे यहाँ पे बन रही है, ठीक है। यहाँ पे हमारी एंट्री बन रही है एक सौ नब्बे रुपये पे, ठीक है, एक सौ नब्बे में हमारी एंट्री बन रही है अच्छी खासी, और हम लोग यहाँ से अपना एंट्री बना चुके हैं, राइट। यहाँ पे भाई तुम इधर आ जाओ, थोड़ा डिस्टर्ब कर रहे हो, इसको कहाँ रखूँ मैं, यहाँ रखता हूँ, ठीक है। अभी आप 200 पे हमारी एंट्री बन रही थी क्योंकि यहाँ से हमारा एक ब्रेकआउट बन रहा था बढ़िया सा इधर से, ठीक है। और दूसरी बात कि आप अगर डे वन में देखोगे तो यहाँ से इसको क्रॉस करके मार्केट निकल रही थी पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ भी हमारा रजिस्टेंस मतलब कि ये देख, देख रहे हो आप, रिटेस्ट के बाद मार्केट ऊपर निकल रही थी, तो यहाँ पे हम लोग श्योर थे कि मार्केट ऊपर जाएगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अभी आप समझिए, मेरा बात को, ठीक है। अभी आपको पता है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा, गुड, आपको क्लियर है। अब हम लोगों को करना क्या है कि हम लोगों को कुछ नहीं करना है, बस इसी का हम लोगों को आना है यहाँ पे स्टॉक ऑप्शन पे, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे आओगे, इस, इस इसी का मतलब कि जैसे हम लोग जी इंटरटेनमेंट का हम लोग देख रहे हैं, तो जी इंटरटेनमेंट का यहाँ पे हमें खोल लेना है स्टॉक, राइट, और उसका जाना है ऑप्शन चेन पे। कहाँ जाना है हमें? ऑप्शन चेन पे जाना है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन चेन आ जाएगा, ऑप्शन चेन पे। अब आप सोचिए कि ये जो मार्केट है, अगर आप यहाँ पे एंट्री बना रहे हो तो कुछ सोच समझ के बना रहे होंगे ना। अगर यहाँ पे आप एंट्री बना रहे हो ऐसा, देखिए यहाँ पे अगर आप एंट्री बना रहे हो तो क्या आप टारगेट यहाँ से या दो रुपये कमाने के लिए तो नहीं घुसोगे ना। आपका एक टारगेट होगा कि ये इतना ऊपर जाएगा या इतना ऊपर जाएगा, राइट। तो ये टारगेट आपको अचीव करने के लिए उसी टारगेट के बीच में कहीं भी आपको पोजीशन बनाना है। और सीधा सिंपल बात है भाई, जो भी ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं उनको यही सलाह दी जाती है कि भाई आप हमेशा इन द मार्केट काम करिए। क्या करिए? I T M, I I T M पर काम करना है, इन द मार्केट पे काम करना है। मतलब कि ये हुआ कि अगर मार्केट अभी 190 पे है, ठीक है, तो आपको जो कॉल या पुट लेना है, अगर आप कॉल ले रहे हो तो आपको लेना है 188 के आसपास, ठीक है, या 190 का ले सकते हो। तो एग्जाम्पल के लिए हम लोग लेते हैं 190 का लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आते हैं और यहाँ पे 190 का हमें कॉल लेना है। नीचे आते हैं 190 किधर लिखा हुआ है, यहाँ पे है 190, राइट। यहाँ पे देख रहे हो ना, ये वाला 190 रुपये यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एंट्री बनती है और यहाँ पे हम लोग इसका कॉल साइड ले लेते हैं। इसका ग्राफ खोलता हूँ मैं पहले, तब आपको समझ में आएगा। देखिए ये इसका ग्राफ है। अब यहाँ पे आपको समझना है कि यहाँ पे आखिर मार्केट में हम हमने जो एंट्री बनाई है वो परफेक्ट है या नहीं, क्योंकि देखिए टाइम देख लीजिए, ठीक है, इसके ठीक नीचे टाइम देखिए एक बज के तीस मिनट हो रहा है। एक बज के तीस मिनट में आपको यहाँ भी इसके कॉल साइड एंट्री बनानी थी, ठीक है, क्योंकि ब्रेकआउट आया है मार्केट में। कितना बजे आया है? एक बज के तीस मिनट में। देखिए भाई वीडियो जो देख रहे हैं ना, थोड़ा सा पैसेंस रखना, आपको मैं बहुत कुछ सिखाने वाला हूँ, ठीक है, बहुत कुछ सिखाने वाला हूँ, इसलिए आप लोग आप लोग अपना पैसेंस रखना अभी थोड़ा सा, ठीक है। अभी मान के चलो कि आपके पास कितने पैसे हैं, पचास हज़ार रुपये हैं, ठीक है, आपके पास पचास हज़ार रुपये है, पचास हज़ार रुपये है, और आप पचास हज़ार से अगर आप इसका यहाँ पे एंट्री बनाते तो पचास हज़ार में मान के चलो दो सौ तो ऊपर है ना, तो एक सौ नब्बे पे आप करोगे तो एक सौ नब्बे से इसको डिवाइड करोगे जब, तो कितना शेयर मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा आपको, ठीक है, दो सौ दो सौ बावन तिरपन शेयर मिलेंगे। और दो सौ बावन तिरपन से मार्केट कितने ऊपर गई है भाई? एक सौ नब्बे से सीधा गई है ये लगभग लगभग एक सौ नब्बे से ऊपर गई है दो सौ पाँच, यानी पंद्रह पॉइंट गई है। तो लगभग लगभग आपको यहाँ पे देखोगे तो आपको कितने प्रॉफिट हो रहे हैं? आपको यहाँ पे लगभग लगभग हो रहा है अड़तीस सौ का रुपये रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा मोटा मोटी, ठीक है। मैं एक रफ एंड टफ बता रहा हूँ आपको कि अड़तीस सौ रुपये प्रॉफिट हो रहा है आपको किसमें? डिलीवरी में, ठीक है। लेकिन हम लोगों को क्या करना है, उसका ऑप्शन में जाना है और उसका ऑप्शन पे हमें ट्रेड करना है। अभी डेढ़ बजे, एक बज के तीस मिनट कहाँ पे आ रहे हैं आपके? यहाँ पे। और यहाँ पे प्राइस कितनी भाई? आठ रुपया सत्तर पैसे हैं, ठीक है। अब आठ रुपया सत्तर पैसे पे आपने एंट्री बनाई तो आपको कितने पैसे लग रहे हैं? आपके पास पचास हज़ार रुपये है, ये बात आप याद रखना, ठीक है। आठ रुपये सत्तर पैसे पे अगर आप एंट्री ले रहे हो तो यहाँ पे देखो, अरे यार क्या हो रहा है, हाँ अब यहाँ पे हम लोग क्या करना है, लिमिट प्राइस चेंज करना है। कितना रुपये है? आठ रुपये, आठ रुपया सत्तर पैसे हैं, ठीक है। तो आपको तो आठ रुपये सत्तर पैसे मैंने यहाँ पे प्राइस क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, ठीक है। अभी इस पे मेरी एंट्री बन रही है एकदम मार्केट पे, तो मुझे लग रहा है छब्बीस हज़ार रुपया, ठीक है, छब्बीस हज़ार एक सौ बीस रुपये लग रहे भाई, यानी कि एक लॉट में हमको तीन हज़ार रुपये देना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या पता है, अगर ये मार्केट एक रुपया बढ़ती है, अगर ये मार्केट एक रुपया बढ़ती है तो एक रुपया बढ़ने से आपको कम से कम तीन हज़ार रुपये का फ़ायदा होगा। कम से कम क्या मतलब कि तीन हज़ार रुपये का फ़ायदा होगा, मतलब एक रुपया चढ़ती है तो ये आपका तीन हज़ार रुपये चढ़ेगा, ठीक है। तीन हज़ार, सॉरी यहाँ पे तीन हज़ार लिखना था, तीन हज़ार प्रॉफिट होता है। अब आप सोचो यहाँ पे इधर आ जाओ भाई, <laughs> देखो मज़ा देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपकी एंट्री बनी आठ रुपये सत्तर पैसे पे। अब ये मार्केट देख रहे हो भाई, आठ रुपये सत्तर पैसे से मार्केट कितनी गई है, लगभग बाईस रुपये हाई बनाई थी, लेकिन फिर भी चलो आपने छोड़ दिया, मार्केट पे पैसे लगा के छोड़ भी दिए। अब डेढ़ बजे के बाद क्या पैसे निकालने भाई, इसका ऐसे, ऐसे भी इसका एक्सपायरी एक महीना का रहता है। यहाँ पे देख रहे हैं आप सत्ताईस जुलाई का एक्सपायरी है, अभी अभी नहीं होने वाला ये, ठीक है, अभी एक्सपायर नहीं होने वाला। अब अभी आठ रुपये सत्तर पैसे से मार्केट गई, मान के चलो बीस रुपये आपने कमाए, यानी कि लगभग लगभग आपने कमाए बारह रुपये, सॉरी ग्यारह रुपये तीस पैसे कमाए। और आपको प्रॉफिट देख रहे हो यहाँ पे कितने की प्रॉफिट हो रही है, तैंतीस हज़ार उन्नीस नौ सौ बीस रुपये की प्रॉफिट हो रही है भाई। आपने लगाए कितने थे, आठ रुपये सत्तर पैसे पे खरीदे आपने और आपको लगाए छब्बीस हज़ार रुपये, लेकिन आपको प्रॉफिट हो रहा है ग्यारह रुपया तीस पैसा, यानी कि तैंतीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये। मतलब समझ रहे हो भाई, लगभग लगभग एक सौ दस से बीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। मतलब दिमाग उड़ा कि नहीं उड़ा?
अरे नहीं उड़ा होगा तो कोई बात नहीं भाई, अभी और उड़ जाएगा, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे ना भाई कि हमको तो आता ही नहीं है टेक्निकल एनालिसिस। हाँ भाई, आपको कैसे आएगा, आपने तो कभी मार्केट में से पैसे लूटने आए, आप लोगों ने सीखने का कभी डिसाइड करेगा तब ना, आप लोग सीखने का कभी डिसाइड किया ही नहीं है, ठीक है। तो आपको हमेशा ऐसे स्टॉक चूज करने हैं जिसमें मार्केट में ब्रेकआउट आने वाला है या आया है, और वो तो आपको कहीं भी मिल जाएगा भाई। इतने सारे उलझुल ग्रुप आप लोगों ने ज्वाइन कर रखा है, ठीक है। उसमें से एक फ्रंट पेज भी ऐप है, ठीक है, फ्रंट पेज ऐप है जिसपे आप लोगों को बहुत सारे लोग स्टडी करके डालते रहते हैं भाई ये मार्केट उड़ने वाली है, वो मार्केट उड़ने वाली है भाई। तो वो तो बोल दिए भाई, तो अपना बुद्धि तो लगा के उसको एनालाइज कर सकते हो ना। चलो मान के चलो आप गधे हो मेरे जैसा, तो मैं पहले था भाई, अभी मैं थोड़ा सीख गया हूँ, ठीक है। आप मान के चलो एक नंबर के गधे हो, आपको कुछ नहीं समझ में आता एनालिसिस वगैरह, ठीक है, फिर भी आपको पैसे लगाने हैं, आपको पैसे लगाने की चुल है, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, मार्केट को हम देखिए, हम ये नहीं बोल रहे कि भाई पैसे लगा के छोड़ दो स्टॉक ऑप्शन में, स्टॉक में लगा के छोड़ दो, लेकिन स्टॉक ऑप्शन में लगा के छोड़ने के लिए मैं नहीं बोलूँगा। इसीलिए आपको कुछ नहीं करना है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आ जाना है, ठीक है। अभी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाना है और आपको देखना है कि मार्केट कहाँ पे उसका एक यहाँ पे क्या लगाना है, यहाँ पे जाना है इंडिकेटर में, ठीक है, और एक इंडिकेटर लगा देना आर एस आई। ये आपका प्यारा दोस्त है भाई, ये आपका जान है, ये आपकी गर्लफ्रेंड समझ लो इसको, इसको कभी मत छोड़ना भाई। ये आपको जो बना के देगा ना वो आपकी गर्लफ्रेंड भी बना के नहीं देने वाले। कभी कोई आपकी गर्लफ्रेंड एक दिन में आपको तैंतीस चालीस हज़ार रुपये देगी क्या? अरे नहीं देगी यार, फाड़ में जाने दो उसको, ठीक है। आपको अपने काम पे पैसे कमाओ ना, सब कुछ आ जाएंगे, ठीक है। अभी अब मैंने यहाँ पे आर एस आई लगा दी, तो यहाँ पे देखिए मेरी आर एस आई लग गई। अब इसको समझिए, यहाँ पे आर एस आई का कहना है कि आप अगर मार्केट तीस, यहाँ पे देखिए स्केल पे ध्यान दीजिए, ठीक है, यहाँ पे अगर मार्केट तीस के नीचे निकलती है, ये जो लाइन देख रहे हो यहाँ पे, रुको पेन से मैं करता हूँ तब आपको समझ में आएगा। <clears throat> ये वाली लाइन दिख रही है, ओ भूतनी के कहाँ आ गया, ये कहाँ से आ गया, हाँ ये वाली लाइन दिख रही है आपको यहाँ पे, ठीक है, पेंसिल नहीं काम कर रहा यार, हाँ यहाँ पे देखिए ये तीस पे आ गई है मार्केट, ठीक है, और आर एस आई कहता है कि अगर ये मार्केट तीस पे आ गई मतलब कि ये अब ऊपर उठेगी, ठीक है। आर एस आई ऐसा कहती है भाई, मैं नहीं कह रहा, आर एस आई ऐसा कहती है, ठीक है। आर एस आई क्या कहती है कि भाई अगर मार्केट तीस पे आ गई तो मार्केट उठेगी। क्यों नहीं उठेगी, क्यों कैसे उठेगी, देखो इधर और भी देखो भाई, यहाँ तीस पे आई थी, देखो नीचे आ गई थी भाई, यहाँ से मार्केट नीचे आ गई थी, यहाँ पे देखो मार्केट ने कितने बड़े उछाल मारे थे, तो यहाँ भी प्रॉफिट हुआ था मार्केट में, ठीक है। इधर भी नीचे आई ऊपर गई, इधर भी नीचे आई ऊपर गई। ये तो आपको एकदम समझ लिया ना भाई, आपको पैसे छापने का मशीन नहीं है, इस पे ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पे तीस पे आई थी मार्केट, कितने बजे आई थी भाई, सात तारीख को ग्यारह बजे मार्केट में आई थी तीस पे, ठीक है। अब आपको मौका मिल रहा था भाई कि मार्केट पे आपको अपनी पोजीशन लगा देनी है, ठीक है। अभी मार्केट में आपको पोजीशन लगा देनी है ग्यारह बज के तीस, ग्यारह बजे, ठीक है। चलिए अभी आपको समझाते हैं कि कैसे पैसे कमाते हैं हम लोग छाप।
तो भाई यहाँ पे तीस पे आ गए थे, मतलब मार्केट उड़ेगी, है ना, हमको पता है मार्केट उड़ेगी, कैसे उड़ेगी भाई, ठीक है। यहाँ पे मार्किंग करनी थी आपको, ये पे यहाँ पे एक जो लाइन है यहाँ पे मार्किंग करनी है और कम से कम 10 से 15 मिनट आपको वेट करना है, कम से कम 15 मिनट। या यहाँ पे जो कैंडल बन, बनी है ना पॉजिटिव वाली, ये वाली कैंडल बनी थी, यहाँ पे बनी थी भाई कैंडल, अब यहाँ पे इसको मार्क कर लेनी है, ठीक है। या 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप कर रहे हो ना, मार्क कर लेनी है। अब यहाँ से मार्केट निकलना स्टार्ट हुआ और रिटेस्ट भी दिया था भाई यहाँ पे, इसको बड़ा करता हूँ तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलो इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ तब आपको ज़्यादा समझ में आना है। ये क्या यार, ये मेरा पेंडिंग में ख़राब कर दी, इसको हटाओ यार, डिस्टर्ब कर रहा है अपने भाई लोग को ट्रेडिंग सीखने में। यार देखो मैं ना बहुत कुछ जानता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे बने रहते हो ना आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। भाई का वीडियो बस शेयर कर देना भाई, ठीक है, और लाइक कर देना भाई। मेरे से दोस्ती करोगे ना आपको फ़ायदा ही होगा, सिर्फ नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए ये कैंडल बनी थी हमारी, ये कैंडल बनी और यहाँ से मार्केट देखिए नीचे आई, उसके बाद यहाँ पे एक बनी बेस कैंडल, इसको तोड़ के नीचे गई, इस लेवल को तोड़ दिया। अब आपको फिर भी विश्वास नहीं, आपको डर लग रहा है भाई मार्केट ऊपर जाएगी कि नहीं जाएगी। अरे मेरे बाप, यहाँ पे देखो मज़ा दिखाता हूँ मैं आपको, मज़े की बात बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो भाई आर एस आई ना ऊपर उड़ रही है धीरे धीरे, ठीक है। जो मेरे पहले के स्टूडेंट है ना उनको पता होगा, यहाँ पे ना आर एस आई ऐसे ऊपर उड़ रही है भाई, ये तो कंफर्म बोल रहा है भाई मैं ऊपर जाऊँगा, ठीक है, ये तो कंफर्म बोल रहा है भाई मैं ऊपर जाऊँगा, पर आप मान ही नहीं रहे। तो कोई बात नहीं भाई, रिजल्ट देखो ना इधर, यहाँ मार्केट रिटेस्ट करा गदा, ठीक है, इधर रिटेस्ट करा मार्केट यहाँ से और इधर भैया उड़ी इधर ऊपर, ठीक है। तो अगर आपने यहाँ पे एंट्री नहीं बनाई कोई बात नहीं मेरे प्यारे भाई, यहाँ पे एंट्री बना ली, मतलब कि 12 बजे एंट्री बनाई, ठीक है। और अभी है एक सौ सत्तासी रुपये पैंतालीस पैसे, ठीक है। और आपको लेना है कॉल यहाँ पे, कोई भी ले लो, मान के चलो आपने वही कॉल ले लिया जो मैंने पिछली बार सिखाया था, एक सौ बानवे रुपये वाली या एक सौ नब्बे रुपये वाली ले लो, वो ज़्यादा नज़दीक होगी। एक सौ नब्बे रुपये की देख लेता हूँ, है ना, एक सौ नब्बे रुपये आ जाता हूँ, रुक जाओ एक सेकेंड, आ गई भाई मेरी ऑप्शन चिन्ह, ऑप्शन चिन्ह एक सौ नब्बे रुपये दिखा रही क्या इधर? हाँ दिखा रही भाई, यहाँ पे आ जाओ, एक सौ नब्बे रुपये, खुल जाओ भाई ग्राफ, थोड़ा जल्दी खुल जाओ यार, भाई लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते, ज़्यादा टाइम पास हो जाता है उनका, है ना। पैसे कमाने वाली चीज़ों को सीखने में भी टाइम पास हो जाता है, कितने बड़े मतलब ये हो ना आप लोग, बहुत बिजी पर्सन होंगे, राइट। नहीं भाई थोड़ा सा टाइम दे दो, आपको सिखा रहा हूँ मैं, बहुत काम की चीज़ सिखा रहा हूँ। पैसे छापने की मशीन है ये, ठीक है, share market छापने सिर्फ आना चाहिए आपको, नहीं आती तो भाई मैं क्या ही बताऊँ आपको, हटाओ, ज़्यादा नहीं बोल सकता मैंने तो बोलोगे भाई क्या मतलब हमें बहका रहे हो क्या पैसे लगाने के लिए। <clears throat> तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया कि दोबारा जो एकदम परफेक्ट एंट्री, एकदम क्या बोलते हैं रिटेस्ट पिटेस्ट मार्क, एकदम यहाँ पे आपको मौका दे रहा है बारह बजे एंट्री का। आ जाओ भाई इधर बारह बजे, कहाँ गई? अरे खुल जा भाई, कितना टाइम लगा रहा, ऐप ही मेरा स्लो है साला।
पर बर्दाश्त करो भाई, बर्दाश्त का फल अच्छा होता है, फल मीठा होता है। चलिए भाई बारह बजे कहाँ बारह बज रहे हैं, इधर बारह बज रहा है भाई, यहाँ पे बारह बज रहा है। कितने रुपए पे एंट्री बनी? आठ रुपये पैंतालीस पैसे पे। वाह, मतलब पैसे घट गए ना भाई, आठ रुपये पैंतालीस पैसे। फट से चलो कैलकुलेट करते हैं कितने पैसे लगने वाले थे हमारे। यहाँ पे जाना है, लिमिट में चेक करना है, आठ रुपये कर दो पैंतालीस पैसे पे आपकी एंट्री, मान के चलो पचास कर दिया मैंने, मुझे पैसे लग रहे भाई पच्चीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये। उसके बाद ये मार्केट बूम ऊपर, चलो बाईस तेईस चौबीस नहीं तो मैं बीस ही एवरेज रखता हूँ, तो फिर भी मेरे पास ग्यारह रुपये पचास पैसे का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब कि चौंतीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। अभी विश्वास हुआ आपको? अभी हुआ ना? तो जो लोग बिल्कुल एनालिसिस नहीं जानते ना भाई, वो आंख बंद के ना भाई आर एस आई पे खेला कर देना, आपको पक्का प्रॉफिट होगा। विश्वास नहीं हो रहा क्या? नहीं हो रहा क्या? कोई बात नहीं, चलो एक और कंपनी लेते हैं, पी वी आर। ठीक है, पी वी आर के देखो एक दिन में चार पॉइंट सेवन वन परसेंट चढ़ा है भाई। ओ माय गॉड, एक दिन में पाँच परसेंट लगभग लगभग, मतलब अच्छा है ना, बहुत अच्छा है। चलिए इसको खोलता हूँ मैं इधर। <clears throat> खुल जा भाई, ये खुल गई फुल स्क्रीन। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी आ जाओ भाई, टाइम बहुत लगाती है। तो अभी मैंने ना पी वी आर खोल लिया है, ठीक है। अभी आप समझो इधर देखो, पी वी आर पे मार्केट ने चार परसेंट का रिटर्न दिया भाई, मतलब कि वाह माय गॉड, मतलब अच्छी है। यहाँ पे देखिए क्यों उड़ी भाई मार्केट, क्यों उड़ी है? तो देखो यहाँ पे ना गोल्डन क्रॉस ओवर बनी है भाई। पिछली बार भी जो मैंने स्टॉक आपको दिखाया था, ठीक है, उसमें भी गोल्डन क्रॉस ओवर थी, ठीक है, आप उसको चेक कर लेना। तो यहाँ पे गोल्डन क्रॉस ओवर किसको बोलते हैं? जब 200 वाले मूविंग एवरेज को, ये जो 200 वाले मूविंग एवरेज ब्लैक वाली है, ये 200 की है, ये रेड वाली 50 की और ये ग्रीन वाली ये 20 की है। तो जब 200 वाले मूविंग एवरेज को नीचे से ये दोनों लाइन, अब देखिए ये गोल्डन क्रॉसओवर बन गए तो मार्केट को उड़ना ही उड़ना है, ठीक है। काफ़ी काफ़ी दिन से देख सकते हो मार्केट इधर धीरे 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 लूज है भाई, से एक साइड चल रही थी। तो यहाँ पे मौका मिला था, कब मौका मिला था भाई? तो जो लोग बहुत तेज़ है ना, मतलब बहुत तेज़ बन रहे हो भाई <laughs> ऐसे बोलते लोग है ना, तो ऐसा नहीं बोल रहा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूँ ये आपसे कि यहाँ पे गोल्डन क्रॉसओवर बनी थी मार्केट में और यहाँ पे आपको एक एंट्री बन रही थी। कैसे बन रही थी भाई? ठीक है, अगर आप इसको एनालाइज करते हो ना, <clears throat> एनालाइज करते हो तो ये वाला ट्रेंड लाइन बनाना था आपको, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन बनाना थी आपको। यहाँ लो, इसको ऐसे खींचो और यहाँ पे देखो एकदम एकदम परफेक्ट एंट्री बनी थी यहाँ पे आपको क्रॉस ओवर करके मार्केट ऊपर। आपको इस लेवल पे एंट्री लेनी थी तेरह सौ सतहत्तर अठहत्तर के आसपास और फिर मार्केट बूम ऊपर, है ना। तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट करने का मौका तो मिला था भाई, ठीक है। जिन्होंने किया उन्होंने किया होगा, बाकी सब तो भाई देख रहे होगे सिर्फ मार्केट को। लेकिन ये उसके लिए ना है भाई जो टेक्निकल एनालिसिस जानते हैं, पर भाई यहाँ पे बहुत कोई जानते ही नहीं है तो कैसे करेंगे टेक्निकल एनालिसिस। तो करना कुछ नहीं था भाई, मैंने अभी अभी आपको थोड़ा देर पहले मैंने आपको बताया भाई कि आपको आर एस आई पे ध्यान देना है भाई मेरे। देखो यहाँ पे आते हैं, कहाँ गई मेरी पेंसिल यार, इधर है। यहाँ पे देखो यार, एकदम ठीक यहाँ पे, कहाँ गई मेरी पेंसिल, इधर है। तुम इधर आओ ना छोटे, क्या बार बार बीच में आ जाते हो यार, काम करो ना। मैं यहाँ पे और ऐसे ही तीस पे है मार्केट, मार्केट क्या होगा, उड़ेगा। यहाँ भी तीस पे थी मार्केट, क्या पे थी, उड़ी थी। यहाँ पे तीस पे थी मार्केट, क्या थी, उड़ी थी। भाई इसको आप सेट कर सकते हैं, आपको तीस रखना है या बीस रखना है यहाँ पे। बट आर एस आई फोर्टीन जो है, चौदह दिन का ये जो दिखाता है सिंपल मूविंग एवरेज, इसका कहना है कि नहीं भाई ये मार्केट तीस पे ही उड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे तीस पे ही मार्केट देखो, यहाँ से मूवमेंट आपको मिल रही थी, कितने तारीख को मिल रही थी भाई, छः तारीख को एक बज के पैंतालीस मिनट में मूवमेंट मिल रही थी आपको। अब मान के चलो कि मैंने इसका ले लिया है स्टॉक, क्या ले लिया भाई, स्टॉक ले लिया, और मैंने टारगेट रखा चौदह सौ का लेवल, ठीक है, चौदह सौ का लेवल रखा मैंने, और गोल गुल्लम सम जिसको बोलते हैं कि मैंने चौदह सौ का लेवल पे प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने एंट्री बनाई एक बज के पैंतालीस मिनट पे छः तारीख को। चलो इसका आता हूँ मैं चौदह सौ का, मैं देखो यहाँ पे कॉल ले लिया मैंने, और एक बज के कितना बजे थी भाई, मेरी पेंसिल तो छोटी हो गई, हाँ एक बज के पैंतालीस मिनट कहाँ है भाई, एक बज के पैंतालीस मिनट है यहाँ पे, यानी कि बत्तीस रुपये पचास पैसे पे हमारी एंट्री बन रही है, ठीक है। अरे थोड़ा ऊपर जाओ दोस्त, आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक बज के पैंतालीस मिनट, यानी कि यहाँ पे हमारी एंट्री बन रही थी भाई बत्तीस रुपये पचास पैसे पे। चलो कैलकुलेट करते हैं कितने पैसे हमें लगते, ठीक है। यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, तो बत्तीस रुपये पचास पैसे करके मुझे एक शेयर में चार सौ सात रुपये देने पड़ रहे हैं, यानी कि बत्तीस रुपये पचास पैसे से कैलकुलेट करता हूँ मैं, मुझे लगते हैं मात्र तेरह हज़ार दो सौ सैंतालीस रुपया, ठीक है। कितने पैसे लग रहे हैं, तेरह हज़ार दो सौ सैंतालीस रुपये। भाई देखियो वीडियो ना पूरा देख लियो, ठीक है, फ्री में नहीं मिलने वाला यहाँ पे, लाखों रुपए दे के सीखते हैं ये सब चीज़ें लोग, पर यहाँ पे आपको फ्री में सिखा रहा हूँ तो कुछ तो इज्जत करो। और वीडियो भाई प्लीज़ यार लाइक कर देना भाई, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और भाई अगर अपने भाई को इतना प्यार करते हो ना थोड़ा सा, तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को, ताकि आपको और भी वीडियोस मिलते रहे, ठीक है। चलिए अब देखिए, तो तेरह हज़ार दो सौ सैंतालीस रुपये मात्र लग रहे हैं आपके पास, तो पचास हज़ार रुपये है भाई, मतलब कि आप तो यहाँ पे दो लॉट ले सकते हो अगर देखा जाए तो, ठीक है। आपको दो लॉट लेने का फुल अधिकार है छब्बीस हज़ार रुपये लगा के, ठीक है। अभी दो लॉट नहीं छोड़ो, एक ही लॉट पे हम लोग कंपेरिजन करेंगे। तो ये मार्केट देख रहे हो, बत्तीस रुपये पचास पैसे से कितने गई, sixty nine rupees, oh my god, मतलब कि लगभग ये मार्केट सैंतीस रुपये ऊपर गई, और आपको प्रॉफिट कितनी हो रही है भाई, पंद्रह हज़ार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब कि लगभग लगभग फिर से 110 परसेंट आपके पैकेट में आ गए। अब इससे अच्छा क्या चाहिए है बताओ, इससे ज़्यादा क्या चाहिए? मतलब पैसा छापने की मशीन मिल गई ना आपको, है ना। यही चीज़ तो यहाँ पे ध्यान देना है मेरे भाई, हाँ यही चीज़ तो यहाँ पे ध्यान देना है, जो नहीं देते लोग बेवकूफ़ जैसा करते हैं। भाई पैसे कमाना तो आपके हाथ में है, क्या किसी से टिप कॉल लेते चलते हो, मतलब सब जगह पे मुंह फैलाते हाथ फैलाते चलते हो, नहीं करना है ना भाई, आपको बस मौके की तलाश करना है। अगर आज नहीं चढ़ी गलती से तो अगले दिन का वेट कर लेना भाई। एक्सपायरी देख रहे हो इधर, एक्सपायरी कितने दिनों की है, सत्ताईस जुलाई को एक्सपायरी है भाई। तो सोचो ये मार्केट कहाँ चली जाएगी अगर ऊपर चढ़ना शुरू की तो, ठीक है। तो आपको उतना नहीं करना है, एक दो दिन में पैसे निकाल लेने हैं, ठीक है। मतलब देखा जाए तो पैसे ही पैसे होंगे अपने पास, है ना। इतना सारा पैसा इधर मार्केट में बिखरा हुआ है, बस आपको लूटना है भाई, पैसे लूट के अपने पैकेट में डालने हैं, पैकेट गर्म करने और फुल मस्ती करनी भाई। उसके बाद घूमो गर्लफ्रेंड के पास, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया ना भाई। एक स्टॉक मैं और आपको आपके दिमाग में डाल देता हूँ भाई। देखो इधर टाटा मोटर्स ने दिए थ्री परसेंट लगभग लगभग आपको प्रॉफिट दिया है, ठीक है। टाटा मोटर्स कितना दिया है, थ्री परसेंट दिया है। और एक कंपनी थी भाई, आ, मैंने सर्च करा था, शायद उसका नाम था ग्लेन मार्क इंटरटेनमेंट था ना भाई, इंटरटेनमेंट है क्या कहीं पे इधर, ग्लेन मार्क इंटरटेनमेंट, देखता हूँ कितना परसेंट दिया है वो रिटर्न। यहाँ तो दिखा नहीं रहा, जाने दे भाई। ये कितना दिया है देखता हूँ मैं, ग्लेन फार्मास्यूटिकल कंपनी है ये एक, ये दिया था थ्री परसेंट। चलो इसके भी मज़े ले लेता हूँ अभी मैं, ठीक है। इसका चार्ट खोलता हूँ पहले, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। इसके चार्ट फुल स्क्रीन करनी है भाई, आ, इसके ऑप्शन में जानी है, और अभी ये है छः सौ नवासी रुपये पे, और आपको लेनी है थोड़ी सी ऊपर, यानी कि छः सौ नवासी रुपये इधर। कहाँ गया भाई मेरा दोस्त, मेरा यार, मेरा प्यार किधर गया भाई? छः सौ नवासी है ना, आपको यहाँ पे लेना है, मान के चलो नब्बे, इन द मार्केट लीजिएगा तो नब्बे ठीक है। इसका हम लोग चार्ट खोल लेते हैं पहले, ठीक है। इसका भी अब दोनों का चार्ट खोलने दीजिए। अब अगर इस स्टॉक का ग्लेनमार्क फार्मा क्यूटिकल का अगर आप करते हो यहाँ पे एनालिसिस, तो रेजिस्टेंस लेवल अगर आप बोलोगे यहाँ पे, तो ये वाली थी लाइन, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो मार्केट यहाँ ऊपर गई थी, फिर ऊपर गई थी, यहाँ से टकरा के ऊपर निकली, फिर मार्केट इसी लेवल से रिटेस्ट करके नीचे आ गई थी, फिर धीरे धीरे मार्केट इस लेवल पे आई भाई। तो सेम सात तारीख को मार्केट इस लेवल पे आई थी और यहाँ से ब्रेकआउट दिया था, तो आपको यहाँ पे एंट्री बनता था परफेक्ट वाला। तो ये उनके लिए हो गया भाई जो लोग मेरे प्यारे दोस्त टेक्निकल एनालिसिस जानते हैं। जो लोग नहीं जानते भाई उनके लिए तो मैंने बता दिया भाई क्या करना है। बहुत सिंपल सा काम है, बहुत सिंपल सा फंडा है कि आपको इधर अपने मेरे प्यारे दोस्त आना है और आपको सर्च करना है कि आर एस आई कहाँ पे ज़्यादा गिरी हुई है, ठीक है। तो इधर देखोगे आप, इस आसपास में तीस पे टच करी थी, इधर भी टच करी थी। तो अगर इस आसपास आपने एंट्री बनाई होती तो आपको यहाँ तक अभी तो गर्दा उड़ा दिया होता आपने। फिर भी आ, बस मैं जेन्युइनली आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पे हमारी ब्रेकआउट बन रही थी मार्केट में, ठीक है, इस लेवल पे, ठीक है। यहाँ पे देखो इसने रिटेस्ट भी करा था और फिर ऊपर निकला। अब हमारे एंट्री बन रही थी कितने बजे भाई, एक बज के बीस मिनट में, ठीक है। अब एक बज के बीस मिनट में हमारा मार्केट है छः सौ चालीस छः सौ छः सौ बहत्तर रुपये पे, हमने टारगेट लिया छः सौ अस्सी रुपये का, ठीक है, और उसका स्टॉक खोल लिया छः सौ नब्बे खोल दिया मैंने, छः सौ नब्बे खोल दिया, कोई नहीं, चलो छः सौ नब्बे टारगेट रखा मैंने। हमारी एंट्री कितने बजे बन रही थी दोस्त, हमारी एंट्री बन रही थी यहाँ पे एक बज के बीस मिनट में, या इसके ब्रेकआउट के बाद अगर आप बोलोगे तो एक बज के पच्चीस मिनट में। अब यहाँ पे सर्च करो भाई, एक सौ एक बज के पच्चीस मिनट किधर आ रहे हैं, एक बज के पच्चीस मिनट आ रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे, मतलब यहाँ पे, यानी कि पंद्रह रुपये से मार्केट ऊपर गई थी, ठीक है, पंद्रह रुपये पच्चीस पैसे से कैलकुलेट करते चलिए हम लोग इसमें प्रॉफिट पहले कैलकुलेट कर लेते हैं कि यहाँ पे काम करती है या मार्केट कितने परसेंट, ठीक है। इसका लिमिट में जाना है, प्राइस करना है पंद्रह रुपये, कितना है भाई, आ, फिर से देखने दो मेरे को, इधर आ जाओ भाई यार, यहाँ पे है ना, यहाँ पे कितनी प्राइस है यार, मुझे पता नहीं चल रही भाई, नीचे जाओ ना यार, कहाँ यार, हाँ पंद्रह रुपये पचास पैसे मान के चलो, पचास पैसे, पचास पैसे से मैंने बाई किया इसको, मुझे लग गए भाई बाईस हज़ार, साढ़े बाईस हज़ार रुपये लग गए, ठीक है। एक शेयर में मुझे चौदह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे। अब यहाँ से मार्केट चढ़ी, मैं ना इधर हाई पे नहीं लेता हूँ, ठीक है, एवरेज लेता हूँ मैं, मान के चलो चौबीस रुपये, मैंने कि यानी कि मुझे चौबीस रुपये का, चौबीस रुपये तक गई मार्केट, तो चार रुपये उधर और इधर साढ़े चार रुपये, यानी कि आठ पॉइंट पचास पैसे का मुझे प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो आपको देखते देख रहे हो यहाँ पे बारह हज़ार रुपये तीन सौ पैंतालीस रुपये, बारह हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है भाई। तो आपको ये समझ में आ गया ना आप कैसे काम करना है इसमें। अगर आप उस हिसाब से लेते ना जो मैं आर एस आई पे बोल रहा हूँ, तो आर एस आई पे आपकी एंट्री बननी थी इधर। <clears throat> देखिए कुछ दिन पहले, मतलब कि पाँच छः दिन पहले, एक महीने का एक्सपायरी होता है भाई इसका, एक महीने तक आप इसको होल्ड कर सकते हो मार्केट को, ठीक है। आपकी एंट्री बनी थी इस आसपास में, मतलब कि चार जुलाई को ग्यारह बज के पचास मिनट पे अगर मान के चलिए आपकी एंट्री बनती है चार जुलाई को, है ना, चार जुलाई को आ जाओ इधर, चार जुलाई को ग्यारह बज के पचास मिनट पे, यानी कि यहाँ पे चलो आठ बज आठ रुपये पैंतालीस पैसे पे आपकी एंट्री बन रही थी, ठीक है, और आठ रुपये पैंतालीस। देखो भाई मैं बार बार आपको इसलिए stocks दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को विश्वास हो कि मैं मैं कोई अंधा ईंट नहीं फेंक रहा मार्केट में, ठीक है। आप लोगों को विश्वास दिलाने के लिए ही मैं बार बार आप, आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। तो मान के चलो कि उस दिन मार्केट चार तारीख को आपको आठ रुपये यानी नौ रुपये पे मिलती है मार्केट, और आपको पैसा लग रहा है तेरह हज़ार रुपये, ठीक है। अब भी मार्केट कहाँ है भाई, एक सप्ताह आपने होल्ड कर दिया मार्केट को मान के चलो, और आपको फिर भी मोटा मोटी चौबीस रुपये का फ़र्क पड़ रहा है, तो नौ रुपये से चौबीस रुपये निकाल दोगे तो कितना बचेगा भाई, आई थिंक उन्नीस रुपये ना, उन्नीस रुपये, उन्नीस रुपये कितना बचेगा भाई, आठ रुपये, नौ रुपये, नौ रुपये और उधर पाँच, चौदह और दस, यानी कि उन्नीस रुपये, ठीक है, सॉरी चौदह रुपये लेके चलो, चौदह रुपये लेके चलो, ठीक है। तो फिर भी आपको बीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा था इधर, है ना। तो आप समझ लो अब यहाँ पे क्या चल रहा है, मतलब मजाक तो नहीं चल रहा भाई। <laughs> बीस हज़ार रुपये एक सप्ताह में भाई लोग कमाने के लिए सोचते हैं भाई। एवरेज भी निकालोगे तो छः दिन मार्केट होती है, पाँच दिन मार्केट होती है, तो पाँच चौके पाँच चार चार हज़ार रुपये पर डे करके आपको प्रॉफिट हुआ है। उतना आप स्टॉक में भी नहीं कमाने वाले अगर आप बिना रिस्क के कमाना चाहते हो। रोज़ करोगे तो ट्रेडिंग तो लॉस तो होगा ही, ठीक है। तो अब वो होल्ड करना था, यहाँ पे आपको प्रॉफिट एकदम इतना धांसू वाली प्रॉफिट होने वाली थी या हो रही थी, समझ में आ गई। अब ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जहाँ पे आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो और अपना प्रॉफिट बना सकते हो, ठीक है। अब वो प्रॉफिट कमाने के लिए आपको क्या करना होगा भाई, ये तो इम्पोर्टेंट है ना भाई कि आपको करना क्या होगा। तो बहुत सिंपल है, आपको जाना है गूगल पे, ठीक है, गूगल पे जाना है। यहाँ पे कहाँ गई गूगल मेरे दोस्त, मेरी फ्रेंड है वो, मेरी गर्लफ्रेंड है भाई, मुझे बहुत कुछ सिखाती है वो गूगल, है ना। मैं इसी को अपनी गर्लफ्रेंड बनाऊँ, अरे क्या इधर की गर्लफ्रेंड बनाओगे भाई, लूट लेगी उल्टा। <laughs> तो यहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे लिखना है कि टॉप लूजर्स इन वीकली, ठीक है, weekly losers F N O stocks खोजनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी कंपनीज मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे अलबल वेबसाइट पे आपको नहीं जाना है। आपको अपने प्यारे दोस्त सपोर्टिव टीम जिसपे बहुत अच्छे से काम करते हैं लोग, ये है मनी कंट्रोल, ठीक है। मनी कंट्रोल के साइट पे आपको जाना है, तो आपको यहाँ पे खुलेगी इस तरह से एक लिस्ट, इतनी सारी कंपनीज जो पिछले सप्ताह लॉस में रही है, ठीक है। और ये अच्छे अच्छे कंपनीज है, एफ एन ओ लिस्टेड मतलब समझ रहे हो ना भाई, मतलब ये बहुत अच्छी कंपनीज है, एफ एन ओ लिस्टेड है, इनका फ्यूचर ऑप्शन अच्छे अच्छे कंपनीज का ही चलता है सिर्फ, ठीक है, जो मार्केट में जिनका पोजीशन अच्छा होता है। तो इतनी सारी कंपनीज है यहाँ पे देख सकते हो। तो इसमें आपको अपने स्टॉक्स बाय करने हैं फ्यूचर ऑप्शन। कैसे करना है, तो सबसे पहले हम लोग एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक चूज करा था डाबर को, यहाँ पे डाबर है भाई, मजाक नहीं कर रहा मैं, दिखाता हूँ आपको, इधर ही कहीं होगा डाबर कंपनी, ये देखो है ना यहाँ डाबर, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डाबर को ले लेता हूँ और उसके बाद डाबर पे आपको दिखाता हूँ कि मार्केट में क्या हो सकती है अभी, ठीक है। डाबर का शेयर खोलना है हमें, बस लास्ट है भाई, थोड़ा सा और हिम्मत कर लो, थोड़ा सा बस, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हिम्मत कर लो दोस्त। डाबर इंडिया आ गई। अब इसके स्टॉक और फ्यूचर ऑप्शन दोनों में खोल देता हूँ, टारगेट में मैं आपको बता देता हूँ। ये खुल गई भाई डाबर की चार्ट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे क्रॉस डाउन करा है मार्केट को यहाँ पे, और ये मार्केट नीचे आ रही है, ठीक है। बहुत अच्छी बात है, ये नीचे आ गई है, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आर एस आई यहाँ पे देखोगे आप, अरे मैंने आपको फोकस करना है आर एस आई पे, तो आर एस आई यहाँ पे नीचे आ गई एकदम, यहाँ पे एकदम एग्जैक्ट नीचे है अभी। और पिछली बार मार्केट यहाँ पे थी, फिर भी आर एस आई आपकी लगभग लगभग, एक मिनट सर वॉल्यूम हटा देता हूँ मैं, और ऐसे ही थी आपकी पंद्रह पे, लेकिन अभी है मार्केट ऊपर, यानी कि मार्केट साफ साफ बोल रही है भाई मैं थोड़ा सा मार्केट ऊपर जाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये डाउन पे है, वीकली डाउन पे है और यहाँ पे मार्केट अभी है, तो ये अच्छी कंपनीज है, ठीक है। इसमें मूवमेंट आएंगे तो बहुत अच्छे से मूवमेंट आएंगी, क्योंकि पिछला बार आप अगर इसका देखोगे ना, इसकी पिछली हिस्ट्री देखोगे तब आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो मार्केट इधर से लगातार चढ़ ही रही है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा हाई टारगेट नहीं रखना है आपको, एक दिन का टारगेट बुक करना है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है आपको, एक दिन का टारगेट बुक करना है। और एक दिन के टारगेट में कम से कम तो ये मार्केट पाँच से सात रुपये चढ़ेगी, ज़्यादा नहीं तो पाँच से सात रुपये। तो ये अभी पाँच सौ इकहत्तर पे है, ठीक है। मान के चलो मैं इसका यहाँ पे ले लेता हूँ, पाँच सौ पचहत्तर का टारगेट लेता हूँ, या फिर मैंने लिया है यहाँ पर, हाँ पाँच सौ पचहत्तर का लिया है। अभी मार्केट कहाँ पे ग्यारह रुपये सत्तर पैसे पे है। कितने रुपये लगेंगे भाई मुझे, ठीक है, ये मैं देख लेता हूँ कि अभी मुझे कितने पैसे लगेंगे। तो ग्यारह रुपये सत्तर पैसे पे अगर मैं लेता हूँ तो मुझे चौदह हज़ार छः सौ छः सौ पैंतालीस रुपये देने पड़ते हैं, राइट। अब अगर महज करो ये मार्केट यहाँ से पाँच रुपये चढ़ती है अगर, तो ये मार्केट इन द मार्केट आ जाएगी और कम से कम नहीं बढ़ता तो कम से कम मान के चलो चार रुपये चढ़ी ऊपर या तीन रुपये चढ़ी। हम बहुत ज़्यादा टारगेट नहीं लेंगे, बहुत छोटा छोटा सा एकदम टारगेट लेना है, ठीक है। अभी इतना से ये चल जाएगी मान के चलो चौदह रुपये पे, यानी कि लगभग लगभग तो यहाँ पे आपको मोटा मोटी मान के चलिए तीन रुपये का प्रॉफिट देती है ये कंपनी, ठीक है, आपको शेयर में। और एक शेयर में बारह सौ पचास रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो तीन रुपये अगर आप मोटा मोटी लेते हो तो एक दिन में, ठीक है, मैं एक दिन की बात कर रहा हूँ, तो आपको सैंतीस सौ सत्तर रुपये का प्रॉफिट एकदम सीधा सिंपल मिल जा रहा है, ठीक है। सिर्फ सैंतीस सौ सत्तर रुपये आपको प्रॉफिट मिल जा रहा है तुरंत। तो आपके लिए क्या लॉस है भाई, मतलब कि एक दिन में तीन हज़ार रुपये बहुत होते हैं। आपकी किस्मत अच्छी रही, अगर अच्छे मार्केट ने परफॉर्म किया और अगर पाँच परसेंट चार परसेंट चढ़ गई, ये मार्केट इधर बीस के आसपास चल गई, तो भाई आप अंदाज़ा लगा लो कि मार्केट में कितना बड़ा प्रॉफिट आपको होने वाला है। ऐसे ही बहुत सारी कंपनीज है, आप कंपनी के लिस्ट लिस्ट जो होते हैं भाई, आप इधर इधर आके देख लेना, इधर टॉप लूजर्स में जो जो कंपनीज है अभी चल रही हैं, इनको तो आज ना कल उठने उठना है, ठीक है। भेल है, दीपक एन टी आर है, मैं सबों पे आपको ये तो नहीं दिखा सकता ना, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा और मार्केट में उतना टाइम हमें अभी वीडियो में देना नहीं है। तो आप लोग खुद से प्रैक्टिस कर लेना, कैलकुलेट कर लेना कि कैसे आपको प्रॉफिट होगा। बस दो तीन चीज़ें आपको याद रखनी है कि भाई आपको काम करनी है तो आर एस आई पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है। ये आपको वो ये उनके लिए खास करके जो लोग टेक्निकल एनालिसिस उतने अच्छे से नहीं जानते उनको ये हेल्प करेगा, ठीक है। ये उनको हेल्प करेगा और उनको अच्छी खासी प्रॉफिट भी देगा, ठीक है। तो आप खास करके वैसे कंपनी चूजिए जो ऑल टाइम सपोर्ट के लेवल के आसपास हो, ताकि मार्केट तुरंत रिटर्न मारे अगर नीचे आए भी तो, तो आपको लॉस नहीं होगा। हालांकि अगर आपको लॉस हो भी जाता है तो प्लीज़ आप ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं करना, क्योंकि मैं स्टॉक ऑप्शन में ज़्यादा देर होल्ड करने का सलाह नहीं देता, क्योंकि लॉस हो जाता है तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, ठीक है। तो इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। बाकी जो कंपनीज़ हैं वो यहाँ से आपको मिल जाएंगी, ये सारी कंपनीज़ जो अभी लॉस में चल रही है और अच्छी कंपनीज़ है भाई, स्टॉक ऑप्शन वाले हैं, ये ऊपर जाएंगे, ठीक है।
बाकी जो टॉप ये है, देखिए एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ कि देखिए आपको मान के चलिए डाबर कंपनी के बारे में जानना है तो आपको कुछ नहीं करना, स्टॉक एच के साइट पे जाना है, यहाँ पे आपको डाबर सर्च करना है तो डाबर इंडिया लिमिटेड यहाँ पे आ जाएगी। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है ये मार्केट वाकई में ऊपर जाने वाली है या नहीं जाने वाली है। तो यहाँ पे देखिए ये डिलीवरी क्वांटिटी है, ट्रेडेड क्वांटिटी है, इसमें लोगों ने ट्रेड करा था इतने लोग, ठीक है, यहाँ पे, लेकिन इसको इसकी होल्डिंग जो है की गई है सात तारीख को इकतालीस परसेंट लोग होल्ड किए हुए हैं मार्केट में, ठीक है। यानी कि आप देखोगे तो इधर से थोड़ा थोड़ा जो है सो मार्केट में चीज़ें बढ़ रही है, यानी कि यहाँ पे बावन था, छियालीस था, अभी इकतालीस हो गई है, लेकिन इसको लोग उड़ाना चाहेंगे तो इसको और यहाँ पे देखना अब थोड़े थोड़े क्वांटिटी सुधरेंगे तो ये और, और ऊपर की ओर जाएगी, ठीक है। तो आप कंफर्म हो जाना कि ये मार्केट उड़ेगी और आपको प्रॉफिट होगा। ऐसे मतलब बहुत सारी कंपनीज हैं, जैसे मैं और भी एग्जांपल लेता हूँ, जैसे ग्लेन जो मैंने अभी आपको आप लोगों को बताया था, ग्लेन छोड़ देता हूँ मैं, उससे बढ़िया मैं जी इंटरटेनमेंट ही आपको बता देता हूँ, ठीक है, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे आप। जी इंटरटेनमेंट आ गया भाई, आ गया। चलिए देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है, ये एनालिसिस करने का एक साइट है, इस पे आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हो, यहाँ पे ध्यान दो। देखिए मार्केट में आप देखोगे ना तो धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ रही थी, ठीक है, यहाँ पे बाईस थी, फिर छब्बीस थी, दो तीन दिन से इसकी मार्केट बढ़ रही थी, अड़तीस हो गई, फिर छत्तीस हुई। अब इस दिन प्रॉफिट बुकिंग हुई है मार्केट में, तो मार्केट में होल्डिंग्स देखिए थोड़ी घट गई, उस दिन प्रॉफिट बुकिंग हुई क्योंकि बहुत सारे लोग निकल गए होंगे, ठीक है। फिर ऐसे ही करके जो भी स्टॉक पे आप पैसे लगाने वाले हो उसकी तैयारी अपना एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, ये एक, एक रात पहले कर लिया करो कि मार्केट ये ऊपर जाने वाली है या नहीं। अगर इस तरह से उसकी होल्डिंग बढ़ रही तो ये मार्केट उड़ेगी आज न कल, ठीक है। इस बात का आप लोग ध्यान रखना। करना कुछ नहीं है, यहाँ पे जाना है, स्टॉक एज के साइड पे जाना है, यहाँ पे आपको वो उस कंपनी का नाम सर्च करना है और नीचे आके आपको देखना है जी एंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेस की डिलीवरी देखनी है, ठीक है, इसमें होल्डिंग किसकी है। दूसरी बात और क्या देखनी है भाई कि इस कंपनी में ज़्यादा पैसे किन्होंने लगाया है। अगर इस कंपनी में पब्लिक पैसे ज़्यादा लगे हुए हैं तो उसको ज़्यादा देर होल्ड नहीं करना है, ठीक है, उसको उससे निकल जाना है। देखिए इसमें जैसे कि जी एंटरटेनमेंट में पैसे लगाए कि किन्होंने लगाए हैं, ये लगाए पब्लिक के लोग ज़्यादा पैसे लगाए, मतलब ये कभी भी अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। प्रोमोटर के होल्डिंग देख रहे हो आप, three point nine nine percent है, ये मार्केट बहुत ज़्यादा नहीं टिकने वाली है, ठीक है। तो ये मार्केट कभी ना कभी प्रॉफिट बुकिंग के लिए नीचे आएगी और लोगों को सबको डुबाएगी। इसलिए जो ऑथेंटिक कंपनीज है, जो ज़्यादा अच्छे हैं, जिनके मार्केट में ज़्यादा अच्छी पकड़ है, वैसे कंपनीज पर ही आप पैसा लगाइएगा, ठीक है, तब आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो टॉप लूजर्स आपने निकाल लिया मनी कंट्रोल से, इसी तरह से आप टॉप गेनर को भी निकाल सकते हो, वीकली मंथली जो भी हो, और उसी हिसाब से आप लोग अपना पैसा लगाइएगा, ठीक है। आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कैसे ट्रेड करना है। बाकी अगर किसी तरह का कन्फ्यूजन होगा भाई तो मेरे इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। आपके दोस्त का, आपके प्यारे भाई का एक Telegram ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर लेना। इसको ज्वाइन करने के लिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आना है आपके Telegram पे, आपको सर्च करना है green green underscore trader twenty six और आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। बाकी जिन्हों जिनको नहीं मिलता है वो आप मेरे चैनल के लिंक में नीचे जाके आप देखना, मेरे को Telegram चैनल मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। भाई आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, आप मेरे साथ बने रहते हो, आपको इस वीडियो में भी समझ में आ गया होगा।
जिन किन्हीं को किसी तरह का प्रॉब्लम होगा प्लीज़ आप मुझे मैसेज करना मेरे इस यहाँ पे। यहाँ पे हम लोग ना पेपर ट्रेड के लिए प्रैक्टिस भी करते हैं, ठीक है। देखिए भाई मेरे यूट्यूब की फैमिली थोड़ी छोटी है भाई, पर प्लीज़ मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे प्लीज़ एक एक सब्सक्राइब सबको ही करना, ताकि मेरा हिम्मत थोड़ा सा बढ़ते रहे। लाइक ज़रूर करना भाई, और comment करते हो आपके प्यारे प्यारे शब्दों से तो मुझे अच्छा लगेगा। आपका comment का रिप्लाई भी मैं दूंगा। अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो भी आप comment कर सकते हो, या फिर अगर कुछ भी बोलना चाहते हो भाई प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए। आप लोगों के सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है, ताकि मैं इस लेवल को और ऊपर ले जाऊँ, आपके लिए जी तोड़ मेहनत करूँ, ठीक है। और आप लोगों का आशीर्वाद मेरे पे बना रहेगा तो मैं भी आप लोगों के ऊपर अपना पूरा पूरा जो भी नॉलेज मैं आपको देता रहूँगा, ताकि आप लोग भी प्रॉफिट कमाते रहो, ठीक है। बाकी मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अच्छे से ट्रेड करिएगा। शुभ Trading.